हे दोस्तों, welcome to our channel stock market India. आप अगर चैनल में नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन, और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। दोस्तों आज है सेवनटीन ऑफ जून 2021। जैसे कि मैं आपको प्रॉमिस किया था कल के वीडियो में, पावर ग्रिड का जब भी क्वार्टर फोर रिजल्ट आएगा फटाफट मैं आपके साथ वीडियो के थ्रू शेयर कर दूंगा। तो लीजिए आपके सामने वीडियो हाजिर है। पावर ग्रिड का क्वार्टर फोर रिजल्ट, साथ में कंपनी डिविडेंड भी दिया है और उसके साथ साथ BONUS SHARE का भी डिक्लेयर कर चुका है। चलिए इस वीडियो में हम ये तीनों को तीनों नोटिस अच्छे से पढ़ेंगे, समझेंगे और आपका आगे का क्या रणनीति हो सकता है उसके ऊपर भी पूरा चर्चा करेंगे। सो प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए DEMAT ACCOUNT नहीं है तो अपस्टॉक्स जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में DEMAT ACCOUNT ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका DEMAT ACCOUNT बन जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम आ चुके हैं पावर ग्रिड का ऑफिशियली क्वार्टर फोर का रिजल्ट, साथ में BONUS SHARE एंड डिविडेंड की नोटिस के ऊपर। सबसे पहले हम ये नोटिस को अच्छे से पढ़ेंगे, समझेंगे। उसके बाद दोस्तों पावर ग्रिड के ऊपर आपका क्या रणनीति हो सकता है, क्या इस शेयर में खरीदारी करना चाहिए या नहीं, सब कुछ एकदम डिटेल में बताएंगे। चलिए सबसे पहले हम एक एक करके सारे नोटिस पढ़ लेते हैं। तो आज की डेट में पावर ग्रिड का क्वार्टर फोर का रिजल्ट आउट हुआ, साथ में कंपनी ने BONUS SHARE एंड डिविडेंड दोनों का ही एक साथ अनाउंस किया। सबसे पहले डिविडेंड देख लेते हैं। तो यहाँ पे कंपनी ने फाइनल डिविडेंड अनाउंस किया है तीन रुपये पर इक्विटी शेयर के हिसाब से। जैसे कि आपको पता है powergrid share का जो फेस वैल्यू है वो दस रुपये फेस वैल्यू वाला स्टॉक है। दस रुपये फेस वैल्यू वाला स्टॉक तीन रुपये का डिविडेंड पे कर रहा है, यानी अपने फेस वैल्यू के ऊपर टोटल थर्टी परसेंट का डिविडेंड कंपनी यहाँ पे दे रहा है। अब ये डिविडेंड का रिकॉर्ड डेट क्या है या एक्स डेट क्या है, ये अभी तक यहाँ पे डिक्लेयर नहीं किया। वो आगे जब कंपनी का एजीएम होगा यानी एनुअल जनरल मीटिंग, उसके बाद ही हमें फर्दर नोटिस भेज के बता देगा। फिलहाल अभी हम चलेंगे यहाँ पे जो BONUS SHARE की नोटिस के ऊपर। दोस्तों अच्छे से अभी ध्यान से सुनना और समझना। कंपनी ने BONUS SHARE डिक्लेयर किया है three is to one ratio पे। Three is to one ratio मतलब दोस्तों आपके पास अगर तीन शेयर है तो उसके साथ आपको एक BONUS SHARE मिलेगा, यानी एग्जीक्यूशन के बाद टोटल चार BONUS SHARE आपका हो जाएगा। ठीक, मतलब आपके पास समझ लीजिए कि छः शेयर है तो आपको टोटल दो BONUS SHARE मिलेगा। एग्जीक्यूशन के बाद टोटल आपका जो शेयर का क्वांटिटी होगा आठ शेयर। ठीक है, ऐसे ही आपके पास यहाँ पे तीन शेयर का जरूर होना चाहिए। अदरवाइज आपके पास अगर दो शेयर है तो उस केस में दोस्तों यहाँ पे जो एक्स्ट्रा पैसा रहेगा वो आपके बैंक अकाउंट में कंपनी बोनस एग्जीक्यूशन के बाद, अ, यहाँ पे ट्रांसफर कर देगा। तो दोस्तों BONUS SHARE का भी यहाँ पे कोई भी रिकॉर्ड डेट या एक्स डेट यहाँ पे कंपनी ने फिलहाल डिक्लेयर नहीं किया, वो फर्दर आगे हमें फिर से नोटिस भेज के बता देगा। फिलहाल यहाँ पे थ्री टू वन रेशियो पे BONUS SHARE दे रहा है, तीन शेयर के अगेंस्ट में एक BONUS SHARE। चलिए अब हम देखेंगे पावर ग्रिड का क्वार्टर फोर का रिजल्ट कैसा आया है, जो कि बहुत ही शानदार आया है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आ चुका हूँ कंपनी का कंसोलिडेटेड क्वार्टर फोर की फाइनेंशियल रिजल्ट के ऊपर। सबसे पहले देखिए यहाँ पे जितने भी नंबर्स हैं सारे इन करोड़ के ऊपर लिखा हुआ है। सबसे पहले यहाँ पे ये करेंट क्वार्टर का रिजल्ट, ये लास्ट क्वार्टर दिसंबर 2020 का रिजल्ट और यह है लास्ट ईयर 2020 मार्च क्वार्टर का रिजल्ट। चलिए एक एक करके हम देख लेते हैं। उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, समझ आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है इस टाइप के इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके साथ शेयर करने में। सबसे पहले आता है कंपनी का टोटल इनकम, जो कि पावर ग्रिड का इस इस क्वार्टर में टोटल इनकम हुआ है दस हज़ार आठ सौ सोलह करोड़ रुपए, ten thousand and eight hundred sixteen crore rupees, जो कि लास्ट क्वार्टर दिसंबर 2020 में हुआ था दस हज़ार तीन सौ उनसाठ करोड़ रुपए। सीधी सी बात है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे शानदार जंप देखने को मिला। अगर हम ईयर ऑन ईयर की बात करें तो लास्ट ईयर 2020 की मार्च क्वार्टर में कंपनी का टोटल इनकम हुआ था दस हज़ार पाँच सौ सात करोड़ रुपए का। यानी सीधी सी बात है, कंपनी का ईयर ऑन ईयर चाहे क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों सेगमेंट पे यहाँ पे बढ़िया जंप देखने को मिला टोटल इनकम के अंदर। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आता है कंपनी का टोटल एक्सपेंसेस, यानी कंपनी का खर्चा कितना हुआ, जो कि इस क्वार्टर में कंपनी का टोटल एक्सपेंसेस का नंबर आया 6,208 करोड़ रुपए, लास्ट क्वार्टर में था 6,348 करोड़ रुपए एंड लास्ट ईयर मार्च 2020 क्वार्टर में था 7,198 करोड़ रुपए। सीधी सी बात है, देखिए कंपनी का टोटल इनकम जितना बड़ा है वही कंपनी का जो एक्सपेंसेस है वो चाहे क्वार्टर ऑन क्वार्टर चाहे ईयर ऑन ईयर दोनों सेगमेंट पे हमें घटता हुआ नजर आया। यानी कंपनी का जो इनकम है वो बढ़ गया एंड साथ साथ कंपनी का जो खर्चा है एक्सपेंसेस वो भी काफ़ी घट चुका है, यानी कंपनी का जो नेट प्रॉफिट वो काफ़ी शानदार देखने को मिल सकता है। चलिए अब हम नीचे चल के देखते हैं कि कंपनी ने नेट प्रॉफिट कितना कमाया है, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो लिखा हुआ है प्रॉफिट फॉर द पीरियड, जो कि इस क्वार्टर में पावर ग्रिड कॉर्पोरेशन का टोटल नेट प्रॉफिट कमाया है तीन हज़ार पाँच सौ छब्बीस करोड़ रुपए, three thousand and five hundred twenty six crore rupees, जो कि लास्ट क्वार्टर पे ये नंबर था नेट प्रॉफिट का तीन हज़ार तीन सौ सड़सठ करोड़ रुपए एंड लास्ट ईयर मार्च 2020 पे कंपनी का नेट प्रॉफिट आया था 3,313 करोड़ रुपए। सीधी सी बात है, चाहे क्वार्टर ऑन क्वार्टर चाहे ईयर ऑन ईयर दोनों सेगमेंट पे हमें बढ़िया जंप देखने को मिला, चाहे टोटल इनकम चाहे नेट प्रॉफिट। चलिए अब हम नीचे चल के देखते हैं कंपनी का अभी बेसिक एंड डाइल्यूटेड ईपीएस के अंदर हमें कैसा चेंजेस देखने को मिला। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो अभी जो कंपनी का देख सकते हैं यहाँ पे बेसिक एंड डाइल्यूटेड ईपीएस है, जो कि नंबर निकल के आ रहा है करीबन सेवन पॉइंट टू फाइव टू का एंड उसके साथ साथ लास्ट क्वार्टर में जो कि नंबर था करीबन 5.71 का था एंड लास्ट ईयर की अगर हम बात करें तो करीबन 4.47 का था। यानी हर एक सेक्टर पे यहाँ पे हर एक सेगमेंट पे हमें जंप देखने को मिला। कंपनी का रिजल्ट तो आउटस्टैंडिंग आया है, पावर सेक्टर का एक बहुत बड़ा नाम है, गवर्नमेंट होल्डिंग कंपनी भले ही हो सकते हैं बट कंपनी बहुत ही प्रॉफिटेबल कंपनी है, काफ़ी शानदार ग्रोथ भी देखने को मिला, साथ में तीन रुपये का dividend and three is to one ratio पे बोनस शेयर भी डिक्लेयर किया। तो इसका इफेक्ट तो हमें कल मार्केट ओपन होने के बाद ही फटाफट देखने को मिल सकता है, क्योंकि शेयर प्राइस में होगा बड़ा विस्फोट।
चलिए अब हम बात करेंगे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आता है कि क्या आपको इसके अंदर निवेश करना चाहिए या नहीं। सबसे पहली बात दोस्तों, एक चीज़ आपको पता होना चाहिए, power grid corporation India limited जो कि एक पीएसयू स्टॉक है, यानी गवर्नमेंट होल्डिंग कंपनी है, जिसके कारण ये स्टॉक काफ़ी ज़्यादा स्लो है। आपके अंदर अगर ढेर सारा पेशेंस है तभी जाके मैं आपको यहाँ पे बोलूँगा इसके अंदर निवेश कीजिए, अदरवाइज़ इसको आप इग्नोर ही कर सकते हो। क्योंकि इसका अगर आप लॉन्ग टर्म का चार्ट पैटर्न देखिए, चाहे एक साल का चाहे लॉन्ग टर्म का, जब से मार्केट में लिस्ट हुआ 2007 से लेकर आज तक देखिए, कुछ खास रिटर्न आपको देखने को नहीं मिलेगा। 138% का रिटर्न दिया है लगभग 13 से 14 साल में। शेयर प्राइस बहुत ज़्यादा स्लो मूव करता है। कंपनी bonus शेयर तो भले ही डिक्लेयर किया तो शेयर प्राइस में थोड़ा बहुत उछाल तो जरूर आएगा, बट ये नहीं कि आपको लॉन्ग टर्म में ये बहुत ज़्यादा कोई रिटर्न कमा के दे सकते हैं, ये मुझे थोड़ा सा डाउटफुल है। इसलिए आप बिल्कुल भी bonus शेयर या डिविडेंड को देख के इसके अंदर निवेश मत करना। आपको अगर लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना है, आपके अंदर उतना पेशेंस है, तभी जाके आप इसके अंदर निवेश कर सकते हो, अदरवाइज इग्नोर कर सकते हो। क्योंकि पावर सेक्टर का दूसरे बहुत अच्छा अच्छा स्टॉक है, चाहे एनटीपीसी देखिए, चाहे टाटा पावर है, बढ़िया स्टॉक, तो ये सारे स्टॉक है, तो यहाँ पे आप निवेश कर सकते हो। बाकी दोस्तों आपके ऊपर डिसीजन, क्योंकि पैसा आपके है तो फाइनल डिसीजन आपको ही लेना पड़ेगा। कारोबार की अगर हम बात करें आज की डेट पे तो करीबन का, काफ़ी अच्छा यहाँ पे डिलीवरी देखने को मिला। टोटल एक करोड़ पच्चीस लाख के ऊपर शेयर ट्रेडिंग हुआ है, उनमें डिलीवरी उठाया जा चुका है 43% के ऊपर शेयर, यानी लोग यहाँ पे डिलीवरी उठाना काफ़ी ज़्यादा पसंद कर रहा है। आज की डेट पर अगर बात करें तो शेयर क्लोजिंग दिया ऑलमोस्ट एक परसेंट के आसपास गिरावट के साथ। अगर हम इसका ऑल टाइम हाई की बात करें तो कुछ दिन पहले ही दो सौ इक्यावन रुपये के आसपास इन्होंने ऑल टाइम हाई लगाया। अब देखना यह है कि कल इसका जो इम्पैक्ट है मार्केट ओपन होने के बाद कैसे देखने को मिलेगा। वीडियो को यहीं पे एंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।